स्वागत है दोस्तों एक बार फिर आपका हमारे इस YouTube channel HP study hub पे। तो आज हम आपके सामने लेकर आए हैं नई भर्तियां, जिसको कि रिसेंट में चौधरी श्रवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर की तरफ से एडवर्टाइज़ किया गया है, जिसमें इन्होंने वेरियस डिपार्टमेंट में वेरियस पोस्ट को फिल करना है, जिसको रिक्रूटमेंट ब्रांच ऑफ कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर की तरफ से रिलीज़ किया गया है, जो आपके सामने 30 सितंबर या पिछले कल ही आपके सामने आई है। तो इसमें हम देखेंगे कि जितनी भी पोस्ट होगी उनकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन उसमें क्या लगेगी, उसकी फॉर्म फिल कैसे होगा, उसकी लास्ट डेट कब है, या उसमें अदर जो सिलेबस, रिक्रूटमेंट प्रोसीजर एटसेट्रा के बारे में हम देखेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel HP study hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आने वाली हर एक जो इम्पोर्टेंट वीडियोस आती है उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। तो इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि यूनिवर्सिटी की तरफ से या विश्वविद्यालय की तरफ से एक नोटिफिकेशन इस तरह से रिलीज़ की गई है कि जो भी फॉर्म इस में इस एडवर्टाइजमेंट में फ़िल होंगे वो सभी फॉर्म ऑफलाइन मोड से ही फिल होंगे। जितने भी ये नॉन टीचिंग पोस्ट जो है, जिसमें वेरियस जो डिपार्टमेंट्स में होगी, उन वो कोई भी किसी प्रकार का ऑनलोड ऑनलाइन मोड से नहीं होंगे, सभी पोस्ट ऑफलाइन ही फिल होगी। उसमें आपको जो एप्लीकेशन जो फॉर्म होगा वो यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय की वेबसाइट से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, उसको मैनुअली फिल करना पड़ेगा। उसके बाद वे अपने जो एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स उसके साथ लगेंगे वो आप बाय पोस्ट यूनिवर्सिटी को भेजेंगे। तो इसमें हम देखेंगे इन्होंने ये जो पोस्टें हैं निकाली है following non teaching post on contract basis पे है, जिसमें उन्होंने जो application will be considered valid only, इसको वैलिड तभी माना जाएगा अगर जो इसका जो फीस रहेगी उसको एक्सेप्ट ओनली ये करेंगे बैंक ड्राफ्ट के थ्रू। बैंक ड्राफ्ट के थ्रू जिसमें कि जो फीस रहेगी four sixty, four sixty rupees रहेगी इसमें जनरल कैटेगरीज़ के लिए, जनरल कैटेगरी, और जो वन फिफ्टीन एक सौ पंद्रह रुपीज़ वो रहेगी इसमें रिज़र्व कैटेगरीज़ के लिए। और जो इसमें जो रिज़र्व कैटेगरीज़ में S C S T O B C जो भी रहते हैं उनको जो इनका जो कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है उसको उसकी एक कॉपी इनको फॉर्म के साथ फिलअप करके साथ में भेजनी पड़ेगी, या अटेस्टेड कॉपी उनको साथ में भेजनी पड़ेगी। ये जो आपका जो डिमांड ड्राफ्ट ये फेवर में रहेगा कंट्रोलर चौधरी सरवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के नाम से ये जो पेएबल होगा S B I branch of H P A U Palampur. इनमें ये जो आपको डिमांड ड्राफ्ट इस नाम से भेजना पड़ेगा, कंट्रोलर चौधरी सरवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय Palampur, payable at S B I H P A U Palampur के नाम से। जब भी आप डिमांड ड्राफ्ट बनाएंगे आप इसी नाम से इस डिमांड ड्राफ्ट को भेजेंगे। और इसमें दूसरी एक ख़ास बात है, जो फीमेल कैंडिडेट और पर्सन विद डिसेबिलिटी या डिसेबल जो पर्सन होंगे, फीमेल और डिसेबल, उनको किसी भी प्रकार की फ़ीस सबमिट करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये हमने देखा कि फ़ीस के बारे में। The application complete in all respect should be reach office. ये कहते हैं कि जो एप्लीकेशन जो फॉर्म जो आप भरेंगे वो शुड भी इनके पास पहुंचना चाहिए। किस नाम से? Assistant registrar, assistant registrar Chaudhary Sarwan Kumar कृषि, चौधरी सरवण कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा एचपी और सतारह साठ बासठ इस नाम से जो आपका जो एड्रेस रहेगा इस नाम पे आपको इसको भेजना पड़ेगा। छब्बीस दस दो हज़ार बीस से पहले या उस दिन पाँच बजे तक आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म उन तक पहुंचना चाहिए। इसमें आप, आपको मांगा गया है एप्लीकेशन फॉर्म जो कि ऑफलाइन रहेगा, आपको फिल करना पड़ेगा। पोस्ट के हिसाब से जिसमें एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स जितने मांगे होंगे उतने आपको अटेस्टेड कॉपी उसकी भेजनी पड़ेगी। अगर कोई कैंडिडेट कैटेगरी से है, S C S S T O B C से होगा, उसको अपनी कैटेगरी का जो सर्टिफिकेट होता है उसकी जो फोटोकॉपी अटेस्टेड कॉपी उसको साथ में भेजनी पड़ेगी। और जो डिमांड ड्राफ्ट कैटेगरी वाइज जिसकी जितनी फ़ीस होगी उसको फेवर में, जिसके फेवर में मांगा है उसको आपको फिल करना पड़ेगा। 26 अक्टूबर 2020 शाम पाँच बजे तक आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म उन तक पहुंचना चाहिए। ये जो डेट रहेगी 26 अक्टूबर 2020, ये रहेगी नॉन ट्राइबल एरियाज़ के लिए। जैसे कि जो हमारे ट्राइबल एरिया जो नहीं आते हैं उन, उनके लिए ये डेट रहेगी 26 अक्टूबर। और दूसरी बात, जो ट्राइबल एरियाज़ हैं जैसे लाहौल स्पीति हो गया, पांगी हो गया, किन्नौर हो गया एटसेट्रा, जो भी हमारे ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके लिए जो एप्लीकेशन की डेट रहेगी 9 नवंबर दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार बीस तक, 9 नवंबर 2020 तक शाम पाँच बजे तक उनके ये फॉर्म ऑफिस में जो भी इन्होंने एड्रेस मांगा है इस ऑफिस एड्रेस पे पहुंचने चाहिए। ये जो डेट रहेगी ये ट्राइबल एरियाज़ के लिए रहेगी। तो इसके बाद जो वेरियस पोस्ट की जो डिटेल रहेगी उसमें सबसे पहले हम देखेंगे पहली पोस्ट होगी उसमें जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होगी। उसकी जो आप जो सैलरीज वगैरह वो आप यहाँ से वेबसाइट से देख देख सकते हैं। और इसमें जो वेरियस जो पोस्ट होगी, टोटल पोस्ट इसमें पचास है। कैटेगरी वाइज जितनी भी पोस्ट होगी वो आप ऑफिशियल वेबसाइट से देख सकते हैं। इस ऑफिशियल वेबसाइट के इस पीडीएफ में देख सकते हैं। इस पीडीएफ को मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लगा दूंगा। अगर आपको इसकी, इसी की पीडीएफ चाहिए तो हमारे Telegram channel HP study hub पे इसको, इस पी, इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद हम देखेंगे इसमें दूसरी पोस्ट स्टेनोटाइपिस्ट की। स्टेनोटाइपिस्ट की भी टोटल पोस्ट इसमें रहेगी पांच पोस्ट। कैटेगरीज वाइज आप इसकी जितनी भी पोस्टें होंगी उसको आप देख सकते हैं। उसके बाद क्लर्क की, ये सभी जो पोस्ट है ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी। क्लर्क में भी टोटल पोस्ट चार रहेगी। उसके बाद फील्ड असिस्टेंट की, फील्ड असिस्टेंट में टोटल पोस्ट दस पोस्ट होगी। और जूनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होगी, उसमें आपकी एक पोस्ट है। और उसके बाद है लाइब्रेरी असिस्टेंट की दो पोस्ट होगी। तो इसमें आप वेबसाइट में अच्छे से देख सकते हैं, जिनकी जो कैटेगरी होगी वो कैटेगरी वाइज अपनी पोस्ट को देख सकता है। दूसरी इन्होंने बात की है कि कुछ एक कैंडिडेट जिन्होंने पहले अप्लाई किया होगा, पहले इनकी एक एडवर्टाइजमेंट आई थी, एडवर्टाइजमेंट नंबर ज़ीरो थ्री स्लैश दो हज़ार सतारह, इस जो और दूसरी एडवर्टाइजमेंट थी ज़ीरो सिक्स दो हज़ार सोलह। इन दो जो एडवर्टाइजमेंट पहले जो हुई थी, जिन लोगों ने या जिन कैंडिडेट्स ने इन पोस्ट उस टाइम इस पोस्ट के लिए आवेदन किया था या फिर फॉर्म फिल किया था, तो उनके लिए कहते हैं कि उनको दोबारा से फॉर्म फिल करने की या फॉर्म भेजने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इसमें एक नोट करने वाली बात है। जिन लोगों ने पहले अप्लाई किया है इस जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT की पोस्ट के लिए, जिसका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर रहेगा ज़ीरो सिक्स स्लैश ट्वेंटी सिक्सटीन और एडवर्टाइजमेंट नंबर ज़ीरो थ्री ट्वेंटी सेवनटीन, जिन भी कैंडिडेट ने पहले अप्लाई किया है उसको दोबारा से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके बाद हम पोस्ट वाइज एसेंशियल क्वालिफिकेशन को देखेंगे। जो पहली पोस्ट थी junior office assistant, junior office assistant में एसेंशियल क्वालिफिकेशन उन्होंने मांगी है कि शुड हैव आपका प्लस टू पास होना आपका ज़रूरी है, जिसको कि आपने स्कूल एजुकेशन यूनिवर्सिटी से पास किया होगा, होना चाहिए। या फिर जिन्होंने मैट्रिकुलेशन की है, दसवीं पास जो हमारे स्टूडेंट या फिर अभ्यर्थी हैं, उनके लिए दो साल का जो डिप्लोमा सर्टिफिकेट होगा आईटीआई से इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, IT की फील्ड में जो आईटीआई से जिन्होंने दो साल का डिप्लोमा किया होगा वो भी इस पोस्ट के लिए टेंथ के बाद जिन्होंने ये डिप्लोमा किया होगा वो वैलिड होगा। And information technology enabled sectors में I T E S as notified जो गवर्नमेंट सेक्टर की तरफ से रहेगी वो इसमें वैलिड होंगे इसके लिए। उसके बाद और थ्री इयर्स डिप्लोमा इन, जिन्होंने टेंथ के बाद ही थ्री ईयर का डिप्लोमा किया है computer engineering, computer science, IT या पॉलीटेक्निक, वो भी इस पोस्ट के लिए वैलिड होंगे। उसके बाद इन्होंने टाइपिंग के लिए मांगी है। अगर उसके बाद अगर आप प्रीलिम्स या फिर स्क्रीनिंग टेस्ट आप क्वालिफाई करते हैं तो टाइपिंग में आपकी स्पीड होनी चाहिए। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो थर्टी वर्ड्स पर मिनट, या फिर अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट होना आवश्यक है। तो इसमें इन्होंने जो विजुअली इम्पेयर्ड या कुछ जो डिसेबल्स हैं उनके लिए दूसरी कुछ एक रिलैक्सेशन प्रोवाइड की गई है। और the above criteria for the grant of exemption from the passing the typing test shall also be applicable to skill test norms on computer. दूसरी इन्होंने जो डिज़ायरेबल डिज़ायर आपके पास ये क्वालिफिकेशन भी होनी चाहिए कि नॉलेज ऑफ आपको कस्टम, मैनर, डायलेक्ट्स, हिमाचल से रिलेटेड जितने भी कस्टम या फिर जो भी है वो आपको नॉलेज होना चाहिए। नोट करने वाली बात इसमें है कि the candidate shall be eligible for the appointment to the post of junior office assistant if he she has passed matriculation and tenth from the any school education. इसमें सिंपली उन्होंने बात ये कही है कि अगर कोई बाहर या फिर दूसरे स्टेट का कोई स्टूडेंट या फिर कैंडिडेट इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो वो कर सकता है। इसमें एक शर्त है कि उसकी टेंथ और प्लस टू एच हिमाचल प्रदेश के किसी भी स्कूल या फिर यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए, तो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। उसका इसमें हिमाचली बोनोफाइड होने ना होना इसमें कोई वो नहीं करेगा। सिर्फ एक जो बाहर का अभ्यर्थी जो होगा उसकी जो टेंथ और प्लस टू हिमाचल से ही होनी चाहिए, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। दूसरी हम देखते हैं, देखते हैं स्टेनोटाइपिस्ट। स्टेनोटाइपिस्ट में जो इन्होंने एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी है, should have passed plus two examination और इक्विवेलेंट फ्रॉम the school और यूनिवर्सिटीज़। सेकंड में बोला है इन्होंने कि must possess the must possess the following speeds in the shorthand and typewriting. इन्होंने स्पीड की है शॉर्ट हैंड और typewriting on the computer in both language, Hindi और इंग्लिश में इन्होंने टाइम वगैरह जो लिया है। तो पहले तो प्लस टू पास होने चाहिए। दूसरी उनकी जो शॉर्ट हैंड और टाइपराइटिंग में कंप्यूटर जो भी स्पीड होगी उसके लिए इन्होंने मांगा है कि जो स्पीड ऑफ शॉर्ट हैंड में इंग्लिश में सिक्सटी वर्ड पर मिनट और हिंदी में भी सिक्सटी वर्ड पर मिनट इनकी स्पीड होनी चाहिए। दूसरी की speed of the type typewriting in computer, typewriting में भी इनकी स्पीड पच्चीस वर्ड पर मिनट और हिंदी में भी पच्चीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। उसके बाद कहते हैं कि provided that the time of the initial recruitment candidate shall have to pass shorthand test in either language, Hindi और इंग्लिश। वो अपनी जो टाइपिंग होगा किसी भी लैंग्वेज में दे सकता है, वो हिंदी या इंग्लिश कुछ भी हो सकती है।
उसके बाद डिज़ायर डिज़ायरेबल जो क्वालिफिकेशन भी सेम है कि हिमाचल के कस्टम मैनर और डायलेक्ट आपको होने, पता होने चाहिए। इसमें भी अगर कोई बाहर का कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है कि वो टेंथ और प्लस टू उसकी हिमाचल से ही होनी चाहिए, बेशक वो कैंडिडेट बोनोफाइड हिमाचली ना हो। उसके बाद क्लर्क की बात करें तो क्लर्क में भी इन्होंने डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन मांगी है प्लस टू प्लस टू जो इक्विवेलेंट होगी एच पी यू के एच पी से जितने भी स्कूल या कॉलेज जहाँ से भी आपने की होगी, और typing speed thirty word in English या फिर पच्चीस वर्ड्स पर मिनट होंगे आपके हिंदी में। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन बिल्कुल सेम है। उसके बाद बात करते हैं हम फील्ड असिस्टेंट की। फील्ड असिस्टेंट में इन्होंने क्वालिफिकेशन मांगी है कि at least second class matric with science, second class matric मतलब कि सेकंड डिवीज़न में आपकी मैट्रिक होनी चाहिए, विद साइंस, साइंस आपका सब्जेक्ट होना चाहिए। इसमें भी इन्होंने सेम ही कही है, या फिर जिसकी टेंथ या प्लस टू हिमाचल से हुई होगी वही इस, वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है, बेशक वो बाहर का कैंडिडेट भी चल हो सकता है। उसके बाद बात करते हैं जूनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट की। जूनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट में इन्होंने जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन मांगी है master of arts with bachelor of library science और master of the library science में, और या फिर BA with library science with the three year working experience as semi professional assistant. Second मांगी है फेयर नॉलेज ऑफ टाइपिंग। ये जूनियर प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए इस जो क्वालिफिकेशन को मांगा गया, इसमें आपकी मास्टरी होनी चाहिए विद बैचलर लाइब्रेरी साइंस में। उन्होंने नोट करने के लिए बात इन्होंने सेम जो मैंने पीछे बताई प्लस टू बाहर के जो कैंडिडेट्स होंगे वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं लाइब्रेरी असिस्टेंट की। लाइब्रेरी असिस्टेंट में भी matric with diploma certificate और दी लाइब्रेरी साइंस कैंडिडेट के लिए जो टाइपिंग की speed thirty word per minute in English या फिर हिंदी में, या हिंदी में होनी चाहिए। उसके बाद हम देखते हैं सिलेक्शन। इसमें जो सिलेक्शन कैसे होगी जो पोस्ट में, पहले हम जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में, इसमें जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग जो आपका रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, जिसमें हम देखते हैं M C Q. M C Qs आपके पास रहेंगे हैविंग सेवेंटी परसेंट सिलेबस, जो सत्तर परसेंट जो आपके पास सिलेबस रहेगा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट में वो रिलेटेड रहेगा computer science, computer science, computer application, information technology, information technology enabled sectors, information practice and जो तीस परसेंट जो सिलेबस बचता है वो आपको जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड रहेगा, जिसमें आपको general knowledge of Himachal Pradesh, current scenarios, current affairs, everyday science, logic, जन जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी और मैट्रिक स्टैंडर्ड्स की ये जनरल हिंदी हिंदी वगैरह आपसे पूछी जाएगी। टोटल जो मार्क्स होंगे इस पेपर में, जो टोटल मार्क्स होंगे 85 मार्क्स का ये पेपर रहेगा, जिसमें 70% जो आपका सिलेबस कंप्यूटर से रिलेटेड रहेगा और 30% जो सिलेबस रहेगा वो आपके जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड रहेगा। उसके बाद मैंने टाइपिंग के लिए आपको मैंने बता दिया 30 word per minute in English या फिर 25 words per minute in Hindi. तो इसमें उसके बाद इवेल्युएशन के लिए आपको बुलाया जाएगा। इवेल्युएशन के लिए इवेल्युएशन का जो टोटल वेटेज होता है वो 15 मार्क्स होता है। 15 मार्क्स की इसमें इवेल्युएशन रहेगी। उसके बाद बात करेंगे स्टेनोटाइपिस्ट की। स्टेनोटाइपिस्ट में भी आपसे सेम स्क्रीनिंग का सेम प्रोसीजर रहेगा, जितने भी इसमें क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप का स्क्रीनिंग टेस्ट रहेंगे। बाकी जो भी इसकी रिलेटेड सब्जेक्ट से या फिर सिलेबस से रिलेटेड वो आप यहाँ से इनकी जो वेबसाइट या नोटिफिकेशन से आप अच्छे से देख सकते हैं। उसमें क्लर्क में भी जो पेपर जो स्क्रीनिंग का रहेगा वो टोटल 85 मार्क्स का ही रहेगा। अदर जो इसमें क्वालिफिकेशन या फिर सिलेबस को आप अच्छे से इसको ऑफिशियल वेबसाइट में देख सकते हैं। तो इसमें जो हम बात करते हैं, हमने इसमें देखा जो कंडीशंस रही है कि आपको 26 अक्टूबर 2020 तक पाँच शाम पाँच बजे तक आपका जो ऑफलाइन फॉर्म ऑफिस तक पहुंचना चाहिए, जिसको कि आप भेजेंगे assistant registrar recruitment Chaudhary Sarwan Kumar, Himachal Pradesh कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के नाम पे, जो कि रहेगा 26 तारीख अक्टूबर 2020 तक रहेगा नॉन ट्राइबल एरिया के लिए। जो ट्राइबल एरियाज़ में रहेंगे उनके लिए 9 नवंबर 2020 को शाम पाँच बजे तक। उसके बाद उन्होंने कहा है कि the application received after the, जो अगर इस डेट के बाद अगर एप्लीकेशन प्राप्त होते हैं तो उनको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उसके बाद the candidate must ensure that जो भी एलिजिबिलिटी होगी, repeat of the category etcetera वगैरह होगी, वो उनको क्वालिफिकेशन के बेस पे ही उनको फिल करना पड़ेगा। ये कहते हैं कि अगर कोई candidate more than one post के लिए अप्लाई करता है, उसको जो, जो भी जितनी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करता है उसको अलग अलग से इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और फीस भी इसमें अलग से रहेगी। तो, तो आज हमने इसमें देखा, बाकी तो इसकी जो भी बातें होगी वो आप वेबसाइट से देख सकते हैं। तो हमने इसमें देखा कि डिफरेंट जो पोस्टें थी उनकी लास्ट डेट, उनको फिल कैसे करना है या फिर उनकी जो सिलेबस क्या था। और इसकी जो पीडीएफ ये आपको हमारे Telegram channel HP study hub पे मिल जाएगी, तो आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इस पोस्ट से रिलेटेड या फिर इन वैकेंसी से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन होंगे, कुछ भी क्वेरीज होंगी या फिर फॉर्म फिल से करने से रिलेटेड होगी, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जिसको हम अच्छे से कर सकें ताकि आपको इसमें फिल करने में कोई भी परेशानी ना आए। इसलिए तो अभी के लिए thank you, thanks for watching.